फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात बताना चाहती हूँ कि हर वीक में वेनेसडे और सैटरडे को दोपहर डेढ़ बजे Nature With NEELA Hindi का वीडियो आएगा। और अभी तो लॉकडाउन नहीं है, इसीलिए मैं बहुत बिजी हो गई हूँ। तो वीक में दो दिन आप लोगों को वीडियो मिलेगी, एक है वेनेसडे और एक है सैटरडे। वेनेसडे और सैटरडे को दोपहर डेढ़ बजे Nature With NEELA Hindi का वीडियो आप लोगों को मिलेगा।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीला और आप देख रहे हैं Nature With NEELA Hindi. Friends, इसके, इससे पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को अरुणिमा और अरुणिका का जो डिफरेंसेस है और जो उसका वैशिष्ट्य है, ये सभी आप लोगों को दिखाई थी। आज मैं Ambika के बारे में कुछ आलोचना आप लोगों से करूंगी, डिस्कशन करूंगी। Ambika एक बहुत ही अच्छी वैरायटी का mango है और पहले मैं Ambika का पौधा कैसा होता है, कैसे आप लोग इसको पहचानेंगे वो आपको दिखाऊंगी। उसके बाद इसके बारे में सभी जानकारी जितना मैं जानती हूँ, और मैं पहले से इसके बारे में बहुत सारा पढ़ाई लिखाई किया ये नहीं है, लेकिन अभी इसके ऊपर काम कर रही हूँ तो मुझको इसका सही जो इन्फॉर्मेशन है वो मुझको गैदर करना चाहिए, मुझे जानना चाहिए। इसीलिए मैं बाहर भी जाती हूँ और पढ़ाई भी करती हूँ, करके मैं जितना जान सकी हूँ सभी आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू, शुरू करने से पहले मैं थैंकफुल हूँ या धन्यवाद देना चाहती हूँ उन सरों को, मतलब जो रिसर्चर को, जो लोग ये Ambika, Arunika जैसा अच्छी अच्छी वैरायटी, देसी वैरायटी हम लोगों के लिए बनाए हैं, तो मैं उन लोगों से थैंकफुल हूँ। फ्रेंड देखिए, ये है Ambika का पौधा, छोटा सा एक पौधा है Ambika का पौधा। इसका पत्ता मैं पहले दिखा देती हूँ अच्छी तरह से। ये देखिए, ये देखिए, ये है Ambika का पौधा। आप लोग जहाँ से भी ले, जिधर से भी ले, इसको थोड़ा सा पहचानिए, क्योंकि Ambika का पौधा पत्ता पहचानना बहुत ही इजी है, क्योंकि ये ज़्यादा टफ नहीं है, इसको देखने से भी पता चलता है। और जो किसान भाइयों हैं उन लोगों के लिए भी मैं दिखा रही हूँ, क्योंकि देखिए हम लोग टेरेस गार्डन में एक या दो पौधा लगा लेंगे, वो अगर कुछ गलत भी हुआ तो हम लोगों को उतना नुकसान नहीं होगा जितना कि किसान भाई उसके ज़मीन पे बहुत सारा पौधा लगाएंगे, क्योंकि उनके ऊपर डिपेंड करता है बहुत सारा मतलब परिवार। तो इसीलिए सबके लिए मैं अच्छी तरह से इसको दिखाती हूँ। देखिए ये है Ambika का पौधा और Ambika का जो वैशिष्ट्य होता है, देखिए इसका जो डेफिनेशन है, इसके पत्ते में ऐसा डब डब मतलब छेद टाइप का होता है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ऐसा। तो ये है Ambika का पत्ता। ये बहुत ही चौड़ा और बड़ा साइज का होता है। पत्ता में ऐसा होता है और इसका जो पत्ता होता है वो बिल्कुल नीचे के हिस्से ऐसे ऐसी तरफ होता है। तो ये है Ambika का पौधा और ये है उसका पत्ता। इसको पहले आप लोग अच्छी तरह से पहचान लें, उसके बाद में मैं इसका जो डिस्कशन है वो आप लोगों के साथ करूँगी।
फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आप लोग देख रहे हैं ये Ambika का छोटा फ्रूट है, अभी तक वो पका नहीं है, मतलब रेडी नहीं है। तो कच्चे में ये पर्पल कलर का होता है और जब पूरा पक जाता है बड़ा होके तो पूरा लाल कलर का होता है। ये देखिए Ambika का फ्रूट, और ये थोड़ा सा नीचे के हिस्सा टेढ़ा होता है और दिखने में बहुत खूबसूरत है। इसका पत्ता भी थोड़ा सा देख लीजिए फ्रूट के साथ। ये देखिए इसका पत्ता।
मैं सभी पिछले दिनों की तरह आ, पेपर में सब नोट करके रखी हूँ। अच्छा, C I S H Central Institute for Sub Tropical Horticulture, Sub Tropical Horticulture, ये जो रिसर्च सेंटर है mango का, यहाँ पे 2002 साल में ये जो Ambika आम है ये आम्रपाली और जनार्दन पसंद को क्रॉस करके बनाया गया था। और इससे पहले मैं और एक बात आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि हम लोग जो टेरेस में लगाएंगे वो जो आम या जो mango कमर्शियली अच्छे होंगे उसको ही हम लोगों को टेरेस में लगाना चाहिए। क्यों लगाना चाहिए? क्योंकि कमर्शियली अच्छा होगा उसी के बाद ये बाज़ार में आएगा और बाज़ार से हम लोग ही उसको ख़रीद के खाएंगे। तो अगर हम लोगों को टेरेस में लगाना है या खेत में लगाना है तो हमको अच्छे वैरायटी का mango चाहिए। हमारे देश में आ, बहुत सारे जगह में mango का बहुत आ, उत्पादन होता है। जैसे कि आप लोग जानते हैं हमारे वेस्ट बंगाल में मालदा, मुर्शिदाबाद इस साइड में बहुत नदियाँ, इस साइड में बहुत सारा mango का बेल्ट है। और वैसे ही यूपी में, उत्तर प्रदेश में बहुत सारे जगह में आम गवेषणा केंद्र भी है और आम का खेती भी वहाँ पे बहुत होता है, क्योंकि वह वहाँ पे सालों से चल रहा है आम का खेती या आम का बगीचा। तो हमारे देश में जितना भी आम का फलन होता है उसमें से आ, बहुत कम रफ्तानी होता है या विदेश में जाता है, क्योंकि आ, अगर आ, इसको कमर्शियली अच्छा करना चाहिए तो इसका पहले देखा जाता है सेल्फ लाइफ, उसके बाद इसका टेस्ट, और उसके बाद अभी जो आ, मतलब रिसेंटली आया है वो है कलर, क्योंकि सब लोगों को कलरफुल mango के लिए बहुत इंटरेस्ट है। कलरफुल mango बाज़ार में बहुत लोग चाहते हैं उसको ख़रीदना, इसीलिए अभी जो है वो है कलरफुल mango. तो हम लोगों को क्या चाहिए? सेल्फ लाइफ अच्छा चाहिए, mango का टेस्ट अच्छा चाहिए और कलरफुल mango चाहिए। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो रिसर्चर है, जो रिसर्चर जो है वो लोग इसको मतलब आम्रपाली और जनार्दन प्रसन्न को क्रॉस करके 2002 में अंबिका को निकाला था। अंबिका तैयार हुआ था बहुत साल पहले, लेकिन लोगों को उतना इन्फॉर्मेशन नहीं था। अभी सोशल मीडिया में या थोड़ा-थोड़ा करके सभी जानकारी पा रहे हैं और धीरे-धीरे अंबिका को लोग लगा रहे हैं और पसंद कर रहे हैं, क्योंकि ये हमारा इंडियन वैरायटी है, बहुत अच्छा एक वैरायटी है। हम लोग कलरिंग आम के लिए बाहर के विदेशों के आम को ले आते हैं या उसको लगाने का इच्छा जगा मतलब चाहत जगाते हैं कि हम लोग कलरफुल आम लगाएंगे, लेकिन हमारे देश में भी बहुत ऐसे अच्छे अच्छे वैरायटी है जो जो भी हम लोग लगा सकते हैं। तो ये जो अंबिका आम है, इसका जो वेट होता है वो 400 से 600 ग्राम का होता है। फ्रेंड, ज़्यादातर जो mango होता है वो बहुत जल्द पक जाता है गर्मी में, लेकिन गर्मी चले जाने के बाद या दो महीना बाद, उसके बाद हम लोगों को फिर mango खाने को उतना नहीं मिलता है और बाज़ारों में जो ऑफ सीज़न में mango आता है वो उतना टेस्टी नहीं होता है। तो उसी ध्यान से अगर देखा जाए तो अंबिका एक ऐसा वैरायटी है जो लेट वैरायटी है, वो अगस्त के लास्ट में जाके वो पकता है और उसको खाने में बहुत अच्छा है, क्योंकि उसका जो मीठापन है वो 22 तक है और इसका जो कलर है वो बहुत ही अच्छा है। पहले वो पर्पल कलर का होता है कच्चे में और पक जाने पे पूरा ही रेड कलर का होता है और इसका सेल्फ लाइफ बहुत अच्छा है। ये वन वीक से ज़्यादा भी आप लोग घर में इसको रख सकते हैं। High high density, ultra high density के लिए बहुत अच्छा एक mango है। कोई अगर हाई डेंसिटी में या अल्ट्रा हाई डेंसिटी में mango का खेती करना चाहते हैं तो वो लोग अंबिका को लगा सकते हैं। और अंबिका गमले के लिए बहुत ही अच्छा एक वैरायटी है, क्योंकि ये बहुत ड्वार्फ वैरायटी है। ये अगर ठीक से प्रूनिंग करके रखा जाएगा तो 10 सालों तक इसका हाइट सिर्फ 6 फीट तक जाएगा, 5 से 6 फीट तक जाएगा। अगर आप लोग प्रूनिंग नहीं भी करेंगे तो 6 साल, 5 या 6 साल में ये सिर्फ 4 या 5 फीट का ही होगा, इससे ज़्यादा ये बड़ा नहीं होता है। और फ्रेंड, हम लोग जब गमले में लगाते हैं तो हम लोगों को इसको काटिंग प्रूनिंग करके अच्छी तरह से रखना है। तो ये बहुत ही ड्वार्फ है, आप लोग इसको इजीली गमले में ग्रो कर सकते हैं। अंबिका एक कंप्लीट mango है जिसको आप बहुत इजीली गमले में लगा सकते हैं। इसका सेल्फ लाइफ ज़्यादा है, इसका कलर अच्छा है, ये लेट वैरायटी है, अगस्त के लास्ट में जाके पकता है। तो ओवरऑल ये बहुत ही अच्छा एक mango है। जो किसान इसको खेती के लिए या कमर्शियली लगाना चाहते हैं वो ज़रूर इसको खेती के लिए लगा सकते हैं।
और आ, इसका जो टीएसएस है मैंने तो बोला ये 22 है। आ, और एक बात जो बताना चाहती थी मैं कि बहुत सारे विदेशों से हमारे यहाँ पे mango का वैरायटी आता है, हम लोग उसको लगाने के लिए मतलब उत्सुक होते हैं, वो सही है वो कि वो अच्छा वैरायटी है, लेकिन हमारे देसी वैरायटी को भी अगर कलरफुल करना चाहिए या अच्छा आ, मार्केट इसको लाना चाहिए तो उसके लिए ये जो Ambika आम है ये बहुत ही अच्छा एक आम है। और जो साइंटिस्ट है वो लोगों ने इसको ध्यान में रख के इसको बनाया है। आम्रपाली और जनार्दन पसंद ये दोनों mango का जो सब गुण है ये सभी Ambika में आ गया है, इसीलिए Ambika एक कंप्लीट कलरफुल सेल्फ लाइफ के साथ बहुत अच्छा एक वैरायटी है। तो फ्रेंड वीडियो में आप लोगों को कुछ Ambika का पौधा और कुछ फ्रूट का पिक्चर भी दिखाई देगा। और वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताएंगे, बताएंगे कमेंट्स करके। और फिर से मैं क्षमा चाहती हूँ क्योंकि मुझे हिंदी उतना ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं आता है। जितना भी हो सकता है मैं समझाने की कोशिश करती हूँ, जितना मेरा नॉलेज है मैं आप लोगों में देना चाहती हूँ। बहुत सारे फ्रेंड हैं जिन लोगों को पहले से ही इनका बहुत ज़्यादा नॉलेज है, तो जो फ्रेंड ये जानते नहीं हैं या इसके बारे में जानना चाहते हैं उन्हीं लोगों को मतलब उन्हीं लोगों के लिए मेरा ये वीडियो है। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। अगर अच्छा लगे, अगर आ, लगे कि ये इन्फॉर्मेटिव है, इसको लोगों में देना, दे के लोगों का हेल्प हो सकता है, तो ज़रूर इसको शेयर कीजिए। और फिर भी आ, मैं पहले और एक बार दिखा देती हूँ। ये है Ambika का आ, पौधा, अच्छी तरह से देख लीजिए। ये है पत्ता, इसको देखने से ही पता चलता है, देखिए। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और सभी स्वस्थ रहे, अच्छी रहे। मेरी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी को बहुत सारा धन्यवाद। नमस्कार।